हे गाइस, आप सभी का welcome है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। और आज आपके लिए इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं RRB NTPC 2020-21 के लिए एक कट ऑफ एनालिसिस। जी हाँ, इस वीडियो के जरिए आपको एक रफली आइडिया मिल जाएगा कि इस बार की कटऑफ करीब करीब कितना रहने वाली है, कंपटीशन पहले से कम है या ज़्यादा है, और अगर कम है तो कम रहने का क्या कारण है, उन सभी चीज़ों पर यहाँ पर मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करूंगा। इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें, एक एक बात को क्लियरली समझें तो आपको खुद से पता चल जाएगा कि हाँ कटऑफ इस रेंज में ही रहने वाली है। तो वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Gurukul Hub यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल, इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक एक पॉइंट पर मैं यहाँ पर आपके सामने क्लियरली नजर डालूंगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा जो रफली आइडिया लेने वाले हैं वो 2016 की कटऑफ को ध्यान में रखते हुए रखने वाले हैं। 2016 की जो कटऑफ रही थी वो जोन वाइज कटऑफ आती है एक्चुअली, तो अलग अलग रेंज में रहती है, बट यहाँ पर एक हमने एवरेज एक रेंज बनाई है कि हर जोन को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि भाई अब अगर मैं पर्टिकुलर एक जोन को टारगेट करूंगा तो सारे बच्चे उस जोन से तो होंगे नहीं, है ना, अलग अलग जोन से होंगे। तो यहाँ पर एक हमने एक एवरेज जोन वाइज जो जोन वाइज जो कटऑफ रही 2016 की, उसको एक एवरेज रेंज में रखा और उसके हिसाब से हमें पता चला कि अनरिजर्व की जो कैटेगरी की जो कटऑफ बनती है वो बनती है आपकी 71.5, ठीक है, 71.5 मान लीजिए या 72 आप क्लियरली इसको मान लीजिए। हमने 71.5 रखा। ओबीसी की जो कटऑफ रही वो 66 के करीब रही, ठीक है, वहीं एससी की जो कटऑफ रही है वो 59 के करीब रही और एसटी की जो कटऑफ है वो 57 के करीब रही है 2016 में, ठीक है। अब 2016 में अगर मैं बात करूं तो यहां पर जो वैकेंसीज थी 2016 में जो वैकेंसीज थी वो थी 14,023, जबकि अब जो वैकेंसीज हैं वो 35,208। तो इन वैकेंसीज के हिसाब से आप खुद समझ सकते हैं कि पहले से दो गुने से भी ज्यादा, मोर देन टू टाइम्स यहां पर वैकेंसीज हैं, ठीक है, पहले से भी दो गुने से ज्यादा वैकेंसीज यहां पर आपको देखने को मिल रही है। चौदह दूनी अट्ठाईस और दो गुने से ज्यादा भी क्या मैं क्लियरली यहां पर कहूं, अगर पूरी मैथमेटिक्स यहां पर अप्लाई करूं तो ढाई गुना, लगभग ढाई गुना वैकेंसीज यहां पर पहले के मुकाबले हैं, ठीक है। तो अब जब यूआर अनरिजर्व कैटेगरी की जो कटऑफ है वो 72 के करीब बनती है, 66 ओबीसी की बनती है, एससी की 59 बनती है, 57 बनती है, तो यहां पर अगर मैं इनका रफली एक आइडिया बनाऊं कि भाई जब 2016 में जब एग्जाम हुआ था तो वहां पर जो बच्चे थे एग्जाम देने वाले जो बच्चों की संख्या थी वो थी 90 लाख के आसपास, ठीक है। और अब जो 2020 में एग्जाम दे रहे हैं, 2020-21 के ntpc एग्जाम में जो बच्चे एग्जाम दे रहे हैं उनकी संख्या है करीब 1.25 करोड़। हालांकि संख्या बहुत ज्यादा हो गई है, लेकिन अगर मैं लास्ट टाइम के हिसाब से कंपेयर करूं तो भाई 90 लाख को अगर मैं 14,023 वैकेंसी से डिवाइड करता हूं तो करीब करीब 650 के आसपास 650 बच्चों पर एक स्टूडेंट फाइट कर रहा है, ठीक है। कब? 2016 में, ठीक है, एक स्टूडेंट, अ, 650 बच्चों पे फाइट कर रहा है। वहीं अगर मैं अब की बात करूं, 2020-21 के एग्जाम की बात करूं, तो यहां पर जो बच्चा फाइट कर रहा है वो कर रहा है 350 बच्चों पर, ठीक है। तो क्लियरली आप यहां पर देख पा रहे हैं कि करीब करीब आधे, ठीक है, आधे से थोड़ा सा ज्यादा मान सकते हैं, करीब करीब आधे के आसपास या 55% के आसपास, अ, जो कंपटीशन है वो कम होता हमें यहां पर दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो अब आप ये समझ सकते हैं कि इसका कहीं ना कहीं असर कट ऑफ पर भी पड़ेगा, है ना। इसका सीधा-सीधा असर भी कट ऑफ पर पड़ेगा, क्योंकि कंपटीशन जो लास्ट 2016 के एग्जाम में एग्जाम हुआ था तब उसके मुकाबले, अ, यहां पर काफी कम कंपटीशन बन रहा है। अगर मैं बात करूं 2020 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए, तो अनरिजर्व कैटेगरी में कहूं तो 65 और छियासठ, फिफ्टी, सिक्सटी फाइव और 66 की रेंज में रहेगी। और ओबीसी जो रहेगी, जो कि जहां सिक्सटी, अ, सिक्स के करीब थी, तो वो आपकी 62 या फिर, अ, 63 के रेंज में आप इसको, अ, देख सकते हैं। एंड एससी कैटेगरी की भी यहाँ पर मैं बात करूंगा तो एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ रहेगी वो 52 के अराउंड रहेगी, 52 53 के अराउंड रहेगी। और एसटी कैटेगरी के लिए 48 टू 50 यहाँ पर कट ऑफ आपको देखने को, अ, मिल सकती है। तो ये कुछ, अ, कट ऑफ की, अ, रेंज रहेगी, अ, 2020 में, है ना। रीजन मैंने आपको क्लियरली बताया कि 2.5 गुना ज्यादा वैकेंसीज हैं, वैकेंसीज से ही कट ऑफ पर ज्यादा असर पड़ता है। देखिए दो चीजें होती है, दो चीजों का मेन असर पड़ता है कट ऑफ पर, एक होती है वैकेंसीज कितनी है और एक कंपटीशन कितना है। तो कंपटीशन हमने देखा कि जहां 90 लाख और अब सवा करोड़, तो करीब करीब 35 लाख बच्चा पहले से ज्यादा है, 35, अ, लाख, अ, जो स्टूडेंट है वो पहले से ज्यादा है। लेकिन वैकेंसीज कितना है, सीधे सीधा 2.5 गुना वैकेंसीज बढ़ जाती है। तो इसके हिसाब से जो कट ऑफ, जो हमारा जो Competition है उस पर जो पहले के मुकाबले जो है करीब 40 से 45 परसेंट की गिरावट बन रही है। उस गिरावट की वजह से कट ऑफ भी डेफिनेटली कम रहेगी। ये मैंने रॉ स्कोर के हिसाब से कट ऑफ बताई है, ठीक है, ये रॉ स्कोर है आपका, और जो नॉर्मलाइजेशन रहेगा, नॉर्मलाइजेशन इस पर ही अप्लाई होगा, और नॉर्मलाइजेशन जो रहेगा प्लस पाँच होगा, प्लस दस होगा, और मैक्सिमम इतना ही देखने को मिलेगा दस के आसपास का, ठीक है। इस बार ऐसा नहीं होगा कि 20, 25, 30 या 40 मार्क्स किसी बच्चे के बढ़ जाएंगे, क्योंकि पेपर का जो लेवल देख रहे हैं अभी तक, जब 18 दिसंबर से पेपर की, सॉरी 28 दिसंबर से जब से पेपर की शुरुआत हुई है और अब तक, तो लगभग लगभग दो चार पांच क्वेश्चन को छोड़ दिया जाए तो लगभग एक ही रेंज का क्वेश्चन अभी तक पूछा जा रहा है पिछले एक महीने के अंदर। और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले जैसे फरवरी मंथ्स में एग्जाम है, थर्ड फेज का भी स्टार्ट हो रहा है, फोर्थ फेज होगा फिर, है ना, एंड फिफ्थ फेज होगा, तो उसमें भी लगभग लगभग वही पाँच सात नंबर का ही डिफरेंस देखने को मिलेगा। और इसी डिफरेंस की वजह से जो है कट ऑफ जो है वो पाँच से दस नंबर नॉर्मलाइजेशन के हिसाब से बच्चों का मार्क्स बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मैंने 2020 की एक्सपेक्टेड वो कट ऑफ बताई है आप लोगों को जो कि इस बार आ, बन सकती है, क्लियर। और इसमें जो मेन मानक है वो चीजें मैंने आपको यहां पर क्लियर करके बता दी कि किस वजह से कट ऑफ इस बार थोड़ा कम रहेगी। तो जिन बच्चों का भी एग्जाम नहीं हुआ है, थर्ड फेज, फोर्थ फेज या फिफ्थ फेज में है, तो वो इसी हिसाब से आ, समझ सकते हैं कि उनके लिए अब सेफ स्कोर कितना हो सकता है, कितना स्कोर करने के बाद वो उम्मीद कर सकते हैं कि सीबीटी टू एग्जाम के लिए उन्हें कॉल किया जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आपको सारी चीजें क्लियरली समझ में आ गई होंगी। इन द लास्ट हम आते हैं कि अभी railway group D free test series चल रही है Unacademy पर, तो अभी 30 जनवरी को ये मॉक टेस्ट नंबर फोर है और सुबह 10 बजे है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज पे नहीं करना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जहां पर क्लिक करते ही आप इस टेस्ट सीरीज के साथ जुड़ जाएंगे। अगर आप Unacademy पर प्रिपरेशन करना चाहते हैं, बेहतर तैयारी करना चाहते हैं, तो 31 जनवरी से मेरा नया कोर्स आ रहा है स्टैटिक जीके को लेकर। जिस तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं रेलवेज में, उन सभी सवालों को ध्यान में रखते हुए ये कोर्स मैं लेकर आ रहा हूं। उन सभी बच्चों के लिए बेनिफिशियल रहेगा जिनका अभी एग्जाम थोड़ा सा 10, 15, 20 दिन बाद या एक महीने बाद है, या उन सभी बच्चों के लिए भी बेनिफिशियल रहेगा जो कि group d exam की तैयारी कर रहे हैं। तो आप बिल्कुल उस कोर्स के साथ भी जुड़ सकते हैं। उस कोर्स के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मेरे को, मेरे प्रोफाइल का, वहां पर आप जाइए और आपको रेफरल कोड चाहिएगा M O H I T मोहित वाई टी टेन, ये मेरा रेफरल कोड रहेगा, इसको अप्लाई करते ही आपको वहां पर डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा। क्लियर गाइस? तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको कट ऑफ का ही थोड़ा सा आइडिया देना था कि कट ऑफ का कम रहने का क्या रीजन है, क्या वाकई में इस बार कट ऑफ कम रहेगी। तो सारी चीजें मैंने आपको बिल्कुल क्लियरली यहां पर बता दी है और इससे जो कट ऑफ का सिनेरियो बनेगा वो कम की तरफ ही रहने वाला है। तो आई होप कि आपको सारी बातें क्लियर समझ में आई होंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and good day. Video को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। Thank you.